नमस्कार प्यारे बच्चों, कल हमने अपनी हिंदी में एक अभ्यास कार्य किया था जिसका नाम था विलोम शब्द या विपरीत शब्द, जिन्हें हम कहते हैं उल्टे अर्थ वाले। आज हमारा नया टॉपिक है जिसका नाम है समान अर्थ वाले शब्द। समान अर्थ वाले शब्द का मतलब है जिसका मतलब सेम होता है, बिल्कुल जैसे आपका भी घर में नाम कुछ और होगा पर स्कूल में कुछ और होगा तो वो एक ही बच्चे के हैं तो क्या है, वो बच्चा तो वही है ना, यानी सेम ही है। जैसे हमने पानी पिया, पानी को हम पानी भी कहते हैं, इंग्लिश में आप वाटर कह देते हैं, पंजाबी में आप जल कह देते हो, ऐसा करके बोलते हो ना तो मतलब तो एक ही है ना पानी। तो इनको हम क्या बोलते हैं, समान अर्थ वाले शब्द। तो समान अर्थ का मतलब जब हमारा एक ही शब्द हो और उसके मतलब अलग अलग हों पर मतलब वही रहे, हम उसको बोलें किसी भी लैंग्वेज में या उसका उसका अर्थ कुछ और भी हो हिंदी में, पर वो रहता समान अर्थ ही है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं, देखिए नंबर एक पर है सूर्य। सूर्य आप देखते हैं ना तो हम इनको क्या बोलते हैं, सूरज। और क्या बोल सकते हैं, रवि। तो हमने लिखा सूर्य, सूरज, रवि, ठीक है। और इसको आपने साथ में छोटी सी पिक्चर भी ड्रॉ कर लेनी है। नंबर दो है पानी। पानी को हम क्या कह सकते हैं, जल, नीर, जल, नीर। नंबर तीन कपड़ा। कपड़ा आप जो कपड़े यूज़ करते हैं, पहनते हैं, उसको हम बोल सकते हैं पट वस्त्र, पट वस्त्र, कोई भी एक लिख सकते हैं। उसके बाद है नंबर फोर, चौथे नंबर पर हाथ। हाथ को हम बोलते हैं हस्त या फिर क्या बोल सकते हैं, कर। लिखने आपने दोनों दोनों ही हैं, यानी मतलब उनका वही का वही है, समान अर्थ ही है, उनकी भाषा बदल गई थोड़ी सी हिंदी लैंग्वेज में। नंबर पाँच है आँख। आँख को हम कहते हैं नयन, नेत्र, चक्षु, लोचन। जैसे जैसे आप बड़ी क्लास में जाएंगे इनके और मतलब आपको पता चलते जाएंगे, पर फिलहाल आपने दो ही लिखने हैं, नयन, नेत्र। नंबर छः फूल, सुमन, कुसुम, सुमन, कुसुम। नंबर सात है आकाश। आकाश को हम कह सकते हैं आसमान, नभ, गगन, अंबर। तो आपने दो ही लिखने हैं, आका आसमान और नभ। नंबर आठ है हवा। हवा को हम कहते हैं पवन, वायु, समीर। पर हमने लिखने क्या है, पवन और वायु। नंबर नौ औरत। औरत को हम कह सकते हैं स्त्री, नारी, स्त्री, नारी। और नंबर दस है दिन। दिन को हम क्या कह सकते हैं, दिवस, वार। ठीक है बेटा, यानी एक ही शब्द के दो दो मतलब आपको बताए गए हैं, पर मतलब वही का वही है, समान अर्थ ही है। आपने अब इसको अगले अपनी कॉपी पे जो मैंने कल बताया था विपरीत शब्द लिखने के लिए, उसी अगले पेज पर आपने डेट लिखकर, हेडिंग लिखकर और फिर ये लिखना है। ओके बेटा, धन्यवाद।